नमस्कार, मैं संदीप कुमार Bihari news से। आज हम बात करेंगे गोपालगंज लोकसभा क्षेत्र की। गोपालगंज में NDA बनाम महागठबंधन की लड़ाई है। बिहार का गोपालगंज लोकसभा क्षेत्र कभी हाई प्रोफाइल सीट हुआ करता था। इस जिले की पहचान 3 सीएम देने वाले जिले के तौर पर होती है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का जन्म गोपालगंज के फुलवरिया गांव में ही हुआ था। वहीं Rabri Devi का पैतृक गांव सलार है। इन दोनों के अलावे पूर्व मुख्यमंत्री AbdulGhafoor भी गोपालगंज के रहने वाले थे। यहाँ की एक समृद्ध और प्रभावशाली राजनीतिक विरासत रही है। आज़ादी की लड़ाई में भी यहाँ के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। महात्मा गांधी के जन्मदिवस पर 2 अक्टूबर 1973 को गोपालगंज अलग जिला के रूप में अस्तित्व में आया। उत्तर बिहार का अंतिम जिला गोपालगंज है। इस जिले से होकर गंडक नदी बहती है। यह लोकसभा कभी बिहार का हाई प्रोफाइल सीट हुआ करता था। 2009 में गोपालगंज लोकसभा सीट अनुसूचित जाति के लिए सुरक्षित हो गया। बावजूद इसके यह जिला आज भी विकास के मामले में अन्य जिलों से काफ़ी पीछे है। पहले गोपालगंज को गंडक, गन्ना और गुंडा के नाम से जाना जाता था। यहाँ गंडक नदी हमेशा बाढ़ लेकर आती है। पहले यहाँ 4 चीनी मिलें हुआ करता था, लेकिन वर्तमान में यहाँ 3 चीनी मिलें ही चालू अवस्था में है। गोपालगंज के गन्ना किसानों को चीनी मिलों से काफ़ी फायदा था, लेकिन 1996 में हथुआ चीनी मिल बंद कर दिया गया। बढ़ते घाटे के कारण तत्कालीन सरकार ने इस मिल को बंद करने का निर्णय किया था। उसके बाद से हर चुनाव में हथुआ चीनी मिल को शुरू कराने का मुद्दा उठता, लेकिन जीते हुए जनप्रतिनिधि भूल जाते हैं। हाल के दिनों में गन्ने की फसल से मोह भंग होने के बाद यहाँ के लोगों ने रोजगार के लिए दूसरे राज्यों का पलायन किया। इस कारण से यहाँ विदेशी धन का फ्लो बढ़ा। बाढ़ और कटाव से गंडक नदी हर साल गंडक गोपालगंज में तांडव मचाती है। इस लोकसभा क्षेत्र के दियारा इलाके में बुनियादी सुविधाओं की घोर कमी है। स्थिति ऐसी है कि बीमार पड़ने पे अब भी लोग खाट पर सोकर 4 लोगों के कंधों पर सवार होकर अस्पताल पहुंचते हैं। वहीं 2014 में गोपालगंज से भाजपा के जनक राम सांसद बने। जनक राम को 4,78,000 वोट मिले थे। वहीं कांग्रेस की डॉक्टर ज्योति 1,98,000 वोट पाकर दूसरे स्थान पर रही थी। जनक राम 2014 में रिकॉर्ड 2,80,000 वोट से चुनाव जीते थे। सांसद के 5 साल के कार्यकाल को लेकर गोपालगंज लोगों की मिलीजुली प्रतिक्रिया है। गोपालगंज संसदीय क्षेत्र का इतिहास कांटे के संघर्ष का रहा है। यहाँ की जनता ने 1980 के लोकसभा चुनाव के बाद हुए चुनावों में नए चेहरों को सांसद में भेजा है, लेकिन किसी को लगातार 2 बार चुनाव जीतने का मौका जनता ने नहीं दिया है। गोपालगंज में 39 साल से नए उम्मीदवार चुनने की प्रक्रिया चली आ रही है। गोपालगंज सुरक्षित लोकसभा सीट पर स्थानीय मुद्दे के साथ साथ जातीय समीकरण भी हावी रहे हैं। गोपालगंज सीट पर जातीय समीकरण की बात करें तो मुस्लिम, यादव के अलावा राजपूत, ब्राह्मण और भूमिहार जाति के वोटरों का दबदबा है। वैश्य, कुर्मी, कुशवाहा और महादलित वोटर गोलबंदी चुनाव में निर्णायक भूमिका अदा करते हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि इस बार गोपालगंज के जंग में कौन बाजी मारता है। पहली बार 1957 के चुनाव में गोपालगंज सीट से कांग्रेस के डॉक्टर सैयद महमूद ने चुनाव जीता था। इसके बाद 1962, 1967, 1971 और 1977 में कांग्रेस के द्वारकानाथ तिवारी यहाँ से सांसद चुने गए। 1980 और 1984 के चुनावों में भी ये सीट कांग्रेस के खाते में गई। 1979 में जनता दल के राम मंगल मिश्रा ने कांग्रेस का एक छत्र राज को समाप्त करने में कामयाब रहे। इसके बाद 1991 में जनता दल के AbdulGhafoor जीतकर दिल्ली पहुंचे। 1996 में जनता दल के ही लाल बाबू प्रसाद यादव चुनाव जीतने में कामयाब रहे। AbdulGhafoor को 1998 में फिर जीत मिली। 1999 जनता दल यू के रघुनाथ झा इस सीट से सांसद बने। लालू यादव के बड़े साले अनिरुद्ध प्रसाद उर्फ साधु यादव ने राजद से टिकट पर 2004 में चुनाव जीतकर लोकसभा पहुंचे। सुरक्षित सीट घोषित होने के बाद 2009 में जेडीयू के पूर्णमासी राम ने इस सीट का प्रतिनिधित्व किया। 2014 में मोदी लहर में गोपालगंज की जनता ने बीजेपी के जनक राम को अपना प्रतिनिधि चुना। अगर हम बात करें 2019 में किनके किनके बीच है टक्कर, छठे चरण में 12 मई को गोपालगंज में चुनाव होने हैं। इस बार गोपालगंज में 13 प्रत्याशी मैदान में हैं। 2014 की तरह इस चुनाव में सीधी चुनावी लड़ाई के आसार बन रहे हैं। महागठबंधन के राजद प्रत्याशी सुरेंद्र राम उर्फ सुरेंद्र महान तो एनडीए के जदयू प्रत्याशी डॉक्टर आलोक सुमन को चुनावी मैदान में उतारा है। दोनों ही प्रत्याशी पहली बार चुनावी किस्मत आजमा रहे हैं। 13 प्रत्याशियों में जनता दल यूनाइटेड के डॉक्टर आलोक कुमार सुमन, राष्ट्रीय जनता दल के सुरेंद्र राम, बहुजन समाज पार्टी के कुणाल किशोर विवेक, शिवसेना के अजय पासवान, जयप्रकाश जनता दल के ओम प्रकाश मांझी, निर्दलीय अनिल कुमार मांझी, उमाशंकर खरवार, गया राम, दिलीप कुमार मांझी, दीनानाथ मांझी, रामकुमार मांझी, सुरेंद्र राम और सूरज शामिल हैं। अगर हम गोपालगंज की मतदाताओं की बात करें तो कुल मतदाता यहाँ पे 18,32,200 हैं। वहीं पुरुष की संख्या 9,36,334 है। वहीं महिलाओं की संख्या 8,95,757 है। थर्ड जेंडर की संख्या 89 है। नए मतदाता की संख्या 22,988 है।
अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। यही वीडियो अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो इसे लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।